अगर मैं आपको बताऊं कि अब आपको व्हाट्सएप में मैसेज भेजने के लिए चार्ज पे करना होगा तो आपका पहला रिएक्शन कैसा होगा? जी हाँ, व्हाट्सएप ने नई इंटरनेशनल ओटीपी कैटेगरी पेश की है, जिसमें बताया जा रहा है कि कमर्शियल इंटरनेशनल मैसेज भेजने पर अब आपको चार्ज पे करना होगा, चार्ज महंगा होगा। तो आइए आज के इस वीडियो में जानते हैं कि कौन से WhatsApp यूजर्स के लिए ये नियम लागू किया गया है। इस वीडियो में इस चीज़ को विस्तार से समझते हैं। दरअसल मेटा ऑन व्हाट्सएप की ओर से इंटरनेशनल वन टाइम पासवर्ड की एक नई कैटेगरी पेश की है। इससे भारत में बिजनेस मैसेज भेजने के लिए कीमत में इजाफा होगा। व्हाट्सएप के इस कदम से कंपनी की कमाई में इजाफा होने की उम्मीद है। इकोनॉमिक टाइम्स के रिपोर्ट के मुताबिक इंटरनेशनल मैसेज की कीमत पहले से 20 गुना ज़्यादा बढ़ गई है। हालांकि आम यूजर्स पहले की तरह फ्री में व्हाट्सएप इस्तेमाल करते रहेंगे। नए फैसले का असर बिजनेस एसएमएस पर होगा। साथ ही समझते हैं आइए कि अब जो एसएमएस होगा उसमें कितने चार्ज पे करना होगा। व्हाट्सएप की नई इंटरनेशनल मैसेज कैटेगरी के तहत प्रति मैसेज में दो रुपये देने होंगे। यह नियम एक जून से लागू हो जाएगा। इसका असर भारत और इंडोनेशिया दोनों देशों के कारोबार पर देखने को मिलेगा। व्हाट्सएप के नए फैसले से इंटरनेशनल कंपनियों जैसे अमेज़ॉन, गूगल और माइक्रोसॉफ्ट का कम्युनिकेशन बजट बढ़ जाएगा। दरअसल नॉर्मल इंटरनेशनल वेरिफिकेशन ओटीपी के मुकाबले व्हाट्सएप से वेरिफिकेशन करना सस्ता होता था, पर अब ये थोड़ा महंगा हो जाएगा। इसके साथ ही जानते हैं कि पहले क्या रेट थे, पहले क्या चार्जेस लगते थे। इससे पहले तक लोकल एसएमएस भेजने के लिए टेलीकॉम कंपनियां बारह पैसे प्रति एसएमएस चार्ज करती थी, जबकि इंटरनेशनल प्राइस चार रुपये प्रति एसएमएस था, जबकि व्हाट्सएप की ओर से इंटरनेशनल एसएमएस के लिए ग्यारह पैसे प्रति एसएमएस चार्ज किया जाता था, जिसे बढ़ाकर अब दो रुपये प्रति एसएमएस कर दिया गया है। और आपको बता दूं कि भारत में इंटरनेशनल प्राइजेस मैसेजेस में रैपिड ग्रोथ दर्ज की जा रही है, जिसका मार्केट शेयर करीब छिहत्तर हज़ार करोड़ रुपए हो गया है। इसमें SMS, push message, OTP verification, application login, वित्तीय लेन देन, सर्विस डिलीवरी जैसे मैसेज भी शामिल हैं। इसमें एक बात ये भी जुड़ती है कि व्हाट्सएप एसएमएस चार्ज कम होने की वजह से अमेज़ॉन, flipkart जैसे ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म व्हाट्सएप को बतौर वेरिफिकेशन और मैसेजिंग टूल इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से airtel और jio जैसी कंपनियों को नुकसान हो रहा था। हालांकि नए फैसले के बाद टेलीकॉम कंपनियों को फ़ायदा होने की उम्मीद है। तो आपने देखा तमाम जो नियम थे वो नॉर्मल WhatsApp यूजर्स के लिए नहीं है, जो बिजनेस व्हाट्सएप चलाते हैं उनके लिए यह नियम लागू किया जाएगा एक जून से। आपको इसके साथ बता दूं कि जब तक हम ये खबर रिकॉर्ड कर रहे हैं तब तक व्हाट्सएप की तरफ से, मेटा की तरफ से और whatsappbusiness की तरफ से इसमें कोई भी ऑफिशियली नोटिस जारी नहीं किया गया है। कुछ तमाम मीडिया रिपोर्ट्स थे जिनको लेकर हम ये रिपोर्ट तैयार किए हैं। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो और आप WhatsApp business यूज़ करते हैं तो आपके लिए खबर काफ़ी असरदार होगा, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और KPnews को Subscribe करिए। शुक्रिया।
न्यू वीडियोस के अपडेट पाने के लिए Subscribe करें KPnews को और बेल आइकन को दबाएं।